Hello everyone, welcome to Naukri Aspirant. उम्मीद करती हूँ आप सब एकदम बढ़िया है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको सभी को पता चल ही गया होगा कि SSC MTS exam की एग्ज़ाम डेट आ चुकी है। दो मई दो मई से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं। तो अब अपनी तैयारी में कोई कसर मत छोड़ना। हम भी आपकी तैयारी को और ज़्यादा बेहतरीन बनाएंगे और आपका साथ देंगे। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है भक्ति एवं सूफी आंदोलन। इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। फिर से बोल रही हूँ, अब है आपके पास जितने भी दिन बचे हैं उतने दिन, यानी कि 10 से 12 दिन बचे हैं, उसमें आप अपनी तैयारी में कोई कसर मत छोड़ो। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको रिवाइज करो, आपकी तैयारी बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। उससे पहले जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर देना ताकि आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। पीडीएफ और नोट्स के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करें। हमारी वेबसाइट है W W W dot Naukri aspirant dot com. यहाँ से आपको पीडीएफ और नोट्स वगैरह किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड वो आपको मिल जाएंगे। आप हमारे सोशल प्लेटफॉर्म के साथ भी जुड़ सकते हैं, जिनके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। टेलीग्राम चैनल पर भी आपको पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगी। तो चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले लाइक कर दो वीडियो को, फिर अपने सेशन की शुरुआत करते हैं। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, शेख मोइनुद्दीन सिज्जी यानी कि मोइनुद्दीन चिश्ती, इसका चिश्ती के नाम से हम ये फेमस है, दरगाह है निम्नलिखित में से किस शहर में स्थित है? पानीपत, जालंधर, अजमेर या पटना? तो बताइए किस शहर में है शेख मोइनुद्दीन सिज्जी या चिश्ती? यहाँ पर मोइनुद्दीन है, तो बताइए दोनों है, तो हमारा सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी अजमेर में स्थित है। कहाँ पर है? अजमेर में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूफी उस्ताद अपनी सभाओं को अपनी खानकाहों में आयोजित करते थे जिन्हें क्या कहा जाता था? स्तूप, धर्मशालाएं, दरगाह या धर्मस्थल? तो सबसे पहले है ये शब्द है खानकाहो, इसका क्या मतलब होता है? अगर हमें ये समझ में आएगा तभी तो हम जवाब देंगे कि उनको क्या कहा जाता था। तो खान खाओ खानकाहो किसको कहा जाता था? जहाँ पर जो सूफी संत रहते थे, ठहरते थे, उस जगह को कहा जाता था खानकाहो। अब अब खानकाहों में जहाँ पर वो रहते थे तो अपनी सभाओं का आयो अपनी सभा आयोजित करते थे, तो उसको क्या बोलते थे? स्तूप, धर्मशालाएं, दरगाह या धर्मस्थल?
कमेंट में बताओ। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? उसको क्या बोला जाता था? धर्मशालाएं बोला जाता था। जहाँ पर सभा आयोजित होती थी उसको बोला जाता धर्मशालाएं, और जहाँ पर सूफी संत रहते थे उसको बोला जाता खानकाहो। नेक्स्ट, सूफी परंपराओं के संदर्भ में समा शब्द का क्या अर्थ है? आश्रम, जादुई करतब, पवित्र गीतों का पाठ या शादिक? तो बताइए, तो समा का अर्थ क्या होता है? तो हमारा सही जवाब हो जाएगा पवित्र गीतों का पाठ। वैसे तो अगर मूल रूप से देखा जाए तो समा का अर्थ होता है सुनना। तो ये बताओ, जब हम पवित्र गीतों का पाठ होता है, पाठ वगैरह जाते हैं, मंदिर वगैरह में जाते हैं, तो जहाँ पर पाठ होते हैं तो उसको सुनते ही तो हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? पवित्र गीतों का पाठ समा का अर्थ हो जाएगा। यानी कि समा का मतलब होता है सुनना। समा का मतलब क्या होता है? सुनना। और तो इससे रिलेटेड क्या हो जाएगा? पवित्र गीतों का पाठ। आगे बढ़ते हैं। शेख ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दरगाह कहाँ पर स्थित है? अजमेर में, अयोध्या में, दिल्ली में या आगरा में? तो बताइए कहाँ पर स्थित है? तो हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा? कहाँ पर स्थित है? तो वो है दिल्ली में। दिल्ली में शेख ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दरगाह स्थित है। अब इसको एक और नाम से भी जाना जाता है, कुतुब शाही की दरगाह। देखो इस नाम से भी तो ज़्यादातर इसी नाम से आता है, कुतुब शाही की दरगाह। कुतुब शाही की दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो दिल्ली में। ये दोनों सेम ही है, इनका ही नाम है, शेख ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, या ऐसे भी आ सकता है कुतुब शाही की दरगाह। दिल्ली में मेहरौली के पास स्थित है, दिल्ली में मेहरौली के पास स्थित है। नेक्स्ट देखो, मध्यकालीन सूफी परंपरा के संदर्भ में वली का, वली शब्द का क्या अर्थ है? संत, आश्रम, शिष्य या कर्म? तो वली शब्द का अर्थ क्या होता है? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, वली का मतलब होता है संत। चलिए आगे देखते हैं। अजमेर में उर्स महोत्सव किस सूफी संत की पुण्यतिथि के रूप में मनाया जाता है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, सलीम चिश्ती, हजरत निजामुद्दीन या मियां मीर? तो बताइए, जो अजमेर में उर्स महोत्सव मनाया जाता है वो किस सूफी संत की पुण्यतिथि के रूप में मनाया जाता है? तो हमारा सही जवाब क्या है? तो हमारा सही जवाब हो जाएगा ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। इस रूप में जो उर्स महोत्सव मनाया जाता है वो इनकी पुण्यतिथि के रूप में मनाया जाता है और यह लगभग छः दिन का होता है। ऐसा कहा जाता है, कहानी है कि जब ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने चिश्ती जी ने छः दिन तक अपने आप को एक कमरे में बंद कर लिया था और, और ईश्वर की आराधना की थी, यानी कि अपने अपना जो भगवान था उसकी आराधना की थी छः दिन तक, तो उसकी पुण्यतिथि की याद में ही उर्स महोत्सव मनाया जाता है। नेक्स्ट देखो, सूफी संत के मकबरे को क्या कहा जाता है? कल देशक, ईदगाह, दरगाह या खानका? तो हमारा मकबरे जहाँ पर उनकी कब्र होती है तो उनको क्या कहा जाता है? तो हमारा सही जवाब क्या जाएगा? उनको कहा जाता है ऑप्शन सी, वेरी गुड, दरगाह। सूफी संत के मकबरे को कहा जाता है दरगाह। जहाँ पर वो रहते थे उन, उसको कहा जाता था खानकाह, और जहाँ पर उनकी सभा आयोजित होती थी उसको क्या बोला जाता था? धर्मशाला। देखो तीन चीजें, इनकी कब्र जहाँ पर होती थी उसको बोला जाता दरगाह, जहाँ पर वो रहते थे खान काह, और जहाँ पर सभाएं आयोजित होती थी उसको बोला जाता है धर्मशालाई। चलिए एक और, जो लोग दरगाह वगैरह की यात्रा करते हैं, जैसे कि कोई मंदिरों की यात्रा करता है, तो ऐसे जो दरगाह की यात्रा करते हैं उसको बोला जाता है जियारत। दरगाह वगैरह की जो यात्रा करते हैं उसको क्या बोला जाता है? जियारत। याद रखो, क्या काफ़ी बार आ सकता है ये जियारत। दरगाहों की यात्रा करने वाले को क्या बोला जाता है? जियारत। नेक्स्ट, 19वीं शताब्दी में मध्य भारत में सतनामी आंदोलन की स्थापना किसने की थी? 19वीं शताब्दी में बतानी है। नारायण गुरु, केशव चंद्र सेन, गुरु घासीदास या हरिदास ठाकुर। तो किसने की थी? हमारा सही जवाब आ जाएगा ऑप्शन सी, गुरु घासीदास ने। जो सतनामी आंदोलन था वो कब से शुरू है? वो है बौद्ध धर्म। बौद्ध जो बौद्ध काल है ना, वहाँ से ये शुरुआत है, यानी कि बुद्ध ने इसकी शुरुआत की थी। तब ये क्या था? सतनाम दर्शन था। तब क्या था ये? सतनाम दर्शन। बाद में आगे चलकर ये क्या हो गया? सतनामी आंदोलन हो गया। नेक्स्ट देखो, पुष्टि मार्ग नामक भक्ति संप्रदाय के संस्थापक निम्नलिखित में से कौन थे? वल्लभाचार्य, कबीर, शंकराचार्य, रामानुजन। तो बताइए कौन थे? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, वल्लभाचार्य पुष्टि मार्ग नामक भक्ति संप्रदाय के संस्थापक थे। इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? यूपी के वाराणसी में हुआ था। उत्तर प्रदेश के वाराणसी में इनका जन्म हुआ था। चलिए आगे देखते हैं। भगवान राम पर केंद्रित भक्ति आंदोलन के अग्रदूत कौन थे? नामदेव, रामानंद, जयदेव, विवेकानंद। तो कौन थे?
तो हमारा सही जवाब क्या जाएगा? रामानंद। भक्ति, भगवान राम पर केंद्रित जो भक्ति आंदोलन थे उसके अग्रदूत थे। इनके जो शिष्य थे उसमें से फेमस कबीरदास जी भी इनके शिष्य थे। जो कबीरदास जी थे ना, इनके शिष्य थे। नेक्स्ट, खालिस्तान प्रारंभिक आठवीं सदी के दौरान भारत के एक दार्शनिक और धर्मशास्त्री थे जिन्होंने अद्वैत अद्वैत वेदांत के सिद्धांत को समकेतित, समेकित किया था। तो कौन थे वो? आदि शंकराचार्य, ज्ञानेश्वर, एकनाथ, माधवाचार्य। तो बताइए कौन थे वो? तो वो थे आदि शंकराचार्य। कौन थे आदि शंकराचार्य? और इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? तो केरल में। कहाँ हुआ था इनका जन्म? केरल में हुआ था। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन महाराष्ट्र के एक संत थे? महाराष्ट्र के कौन से संत थे? दादू दयाल, चोखा मेला, बाखन या सुंदरदास। तो कौन थे महाराष्ट्र के एक संत? तो हमारा सही जवाब क्या जाएगा? चोखा मेला महाराष्ट्र के एक संत थे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा भगवान विठोबा की स्तुति में गाया जाने वाला भक्ति काव्य का एक रूप है? सबद, अभंग, तेवरम, भटियाली। तो बताइए एक काव्य रूप है। तो हमारा सही जवाब है अभंग। जो विठोबा है ये मराठा लोग हैं ना, उनके देवता है और यह ज़्यादातर महाराष्ट्र के जो इलाके हैं ना आसपास के, वहाँ पर इनकी पूजा होती है। तुलसीदास की रचना यानी कि रामचरितमानस खालिस्तान भाषा में लिखी गई है। तुलसीदास ने जो रामचरितमानस लिखी थी वो कौन सी भाषा में लिखी थी? असमिया, अवधी, उर्दू या संस्कृत? तो कौन सी भाषा में लिखी थी? ऑप्शन बी अवधी भाषा में। नेक्स्ट देखते हैं। चैतन्य, जिन्हें श्री गौरांग के नाम से भी जाना जाता है, श्री गौरांग के नाम से, खालिस्तान के एक लोकप्रिय वैष्णव संत और सुधारक थे। तो क्या थे वो? श्रृंगेरी, पढ़ंग, पंढरपुर, मदुरई या नादिया? तो बताइए चारों में से कौन सा आएगा? तो हमारा सही जवाब है जो चैतन्य है वो कहाँ के थे? तो वो नादिया, ऑप्शन डी नादिया के थे। और नादिया कहाँ के, कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल। कहाँ पर है नादिया? तो पश्चिम बंगाल में नादिया है। और ये कौन से ईश्वर की भक्ति करते थे? तो कृष्ण भक्ति। चैतन्य जो गौरांग के नाम से फेमस थे वो कृष्ण भक्ति के समर्थक थे। नेक्स्ट देखिए, सरकारी एग्जाम से संबंधित exam material, quiz, previous year previous year paper की पीडीएफ और नोट्स प्राप्त करने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करें। हमारी वेबसाइट है W W W dot Naukri aspirant dot com. अब देखो आपका एग्ज़ाम एकदम नज़दीक आ चुका है, तो अपनी तैयारी में कोई भी कसर मत छोड़ना। पीडीएफ वगैरह सभी आपको हमारी वेबसाइट पर बिल्कुल फ्री में मिल जाएगी। तो अपनी तैयारी को इन जो बाकी के जो बच गए ना ये दिन, इसमें एकदम अच्छे से तैयारी करो। नेक्स्ट देखो, लाल डेड जो कि चौदहवीं शताब्दी की एक महिला संत थी, की गिनती खालिस्तान भाषा की आरंभिक और सबसे प्रसिद्ध कवयित्रियों में की जाती है। तो कौन सी भाषा की थी ये? तमिल, पंजाबी, कश्मीरी या बंगाला? तो किस भाषा की थी ये? तो हमारा सही जवाब है कश्मीरी भाषा की थी। जो लाल डेड है इसका नाम था लल्लेश्वरी। क्या नाम था इसका? लल्लेश्वरी इसका नाम था। लाल डेड से ये फेमस थी और कश्मीर में इसका जन्म हुआ था, तो वो कश्मीर भाषा की ही कवयित्री थी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सूफी संप्रदाय सर्वाधिक रूढ़िवाद था? चिश्ती, कादिरी, सरवरी कादिरी या नक्शबंदी? जो रूढ़िवादी धारणा रखता था। तो हमारा सही जवाब है वो कौन था? तो वो था नक्शबंदी। ये हमेशा रूढ़िवादी धारणा रखता था। इसकी स्थापना की थी ख्वाजा बाकी बिल्लाह ने। ख्वाजा बाकी बिल्लाह ने इसकी खोज की थी। फेमस है यहाँ पर चिश्ती। तो चिश्ती संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने। ये याद रख लेना, ये फेमस है थोड़ा, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने। नेक्स्ट, खालिस्तान एक हिंदू संत थे जो भक्ति आंदोलन और महाराष्ट्र के वारकारी संप्रदाय से जुड़े थे। तो कौन थे वो? कान्हो पात्रा, गोरा कुंभार, नामदेव, समर्थ रामदास। तो चारों में से कौन थे वो? तो हमारा सही जवाब क्या आ जाएगा? गोरा कुंभार। नेक्स्ट देखते हैं, प्रारंभिक भक्ति आंदोलनों में से एक अलवारों के नेतृत्व में हुआ, वे किसके भक्त थे? शिवा, सूर्य, विष्णु या ब्रह्मा? बताइए किसके भक्त थे? हमारा सही जवाब है ऑप्शन सी, वो थे विष्णु भक्त थे। क्या थे? विष्णु भक्त। नेक्स्ट, कृष्ण देव राय, जिन्होंने 1509 से पंद्रह तक विजयनगर पर शासन किया, किस राजवंश से संबंधित थे? तुलु राजवंश, अराविदु राजवंश, सलुव राजवंश या संगम राजवंश?
तो हमारा सही जवाब क्या आ जाएगा? तो किस राजवंश से थे ये? तो ये थे तुलुव राजवंश। कृष्णदेव राय उस अपने जो शासनकाल में थे तो सबसे महान राजा थे। इसका जिक्र, कृष्णदेवराज का जिक्र बाबर ने अपनी जो आत्मकथा है उसमें भी किया है। देखो 1509 से पंद्रह तक किया था और बाबर कब आया था? 1526 में आया था। भारत पर आक्रमण किया था अपन, याद हो तो पानीपत की लड़ाई इब्राहिम लोदी तथा बाबर के बीच हुई थी। तो बाबर इसके शासनकाल में ही भारत आया था। तो बाबर ने जो अपनी आत्मकथा है ना तुजुक ए बाबरी, उसमें कृष्णदेव राय का जिक्र किया है। उसने बताया कि जो कृष्णदेव राय देव देवराय है वो महान हिंदू शासकों में सबसे महान है। अच्छा ये बताओ, चलो हो गया। तुजुक ए बाबरी, बाबर की आत्मकथा है, याद रखना। बाबर की आत्मकथा क्या है? तुजुक ए बाबरी। नेक्स्ट, ज्ञानेश्वर तेरहवीं शताब्दी के एक मराठी संत थे जिन्होंने ज्ञानेश्वरी लिखी थी, जो खालिस्तान पर एक कमेंट्री थी या कमेंट्री थी, रामायण पर, भगवत गीता, वेद या उपनिषद। तो किसकी कमेंट्री थी ये? तो हमारा सही जवाब क्या जाएगा? भगवत गीता की थी। तो ज्ञानेश्वर जी ने जो तेरहवीं शताब्दी के एक मराठी संत थे, उसने जो भगवत गीता थी उसको मराठी में ही लिखा था, जिसको क्या नाम दिया? ज्ञानेश्वरी। क्या नाम दिया? ज्ञानेश्वरी। नेक्स्ट देखिए, चंद्रगिरी विजयनगर शासकों की अंतिम राजधानी थी। चंद्रगिरी किला भारत के किस राज्य में स्थित है? आंध्र प्रदेश, राजस्थान, बिहार या गुजरात? तो कहाँ पर है? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, आंध्र प्रदेश में स्थित है। और इसकी स्थापना यानी कि चंद्रगिरी किले की स्थापना किसने की थी? ग्यारहवीं शताब्दी में श्री कृष्ण देवराय ने। ग्यारहवीं शताब्दी में इसकी स्थापना हुई थी और किसने की थी? कृष्ण देवराय ने। नेक्स्ट, प्राचीन शहर हम्पी खालिस्तान साम्राज्य की राजधानी था उस समय। तो राष्ट्रकूट की, नायक की, मराठा की, विजयनगर की। तो हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा? जो उस समय हम्पी एकदम प्रसिद्ध था, फेमस था और समृद्ध राज्य था, साम्राज्य था, तो वहाँ पर विजयनगर की राजधानी थी हम्पी। अब तो ये एक खंडर के रूप में है और कौन सी नदी पर है ये? तुंगभद्रा नदी पर है। कौन सी नदी पर है? तुंगभद्रा। अच्छा, कमेंट में बताना कि हम्पी कौन से राज्य में है, हम्पी कौन से राज्य में पड़ता है। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से महाकाव्य कहानी मनुचरित्र के लेखक कौन है? पोन्ना, अल्लालसानी, पेदन्ना, बाणभट्ट या चंद्रबरदाई? बताइए चंद्रबरदाई है कौन है?
तो हमारा सही जवाब है, जो मनुचरित्र के लेखक है तो वो कौन थे या कौन है? तो वो है अल्लासानी पेदन्ना। अल्लासानी पेदन्ना। तो वो किस समय के थे? तो ये है कृष्ण देवराय के समकालीन थे। कृष्ण देवराय के जो साम्राज्य था उनके दरबार में आठ कवि थे, आठ फेमस कवि थे, जिसको क्या बोला जाता था? अष्टदिग्गज। कृष्ण देवराय के समकालीन में कौन थे? आष्ट, आठ कवि थे जिसको अष्टदिग्गज बोला जाता था। तो उसमें सबसे फेमस कौन थे? अल्लासानी पेदन्ना। नेक्स्ट, निम्नलिखित शासकों में से कौन तुलु वंश से संबंधित था? पुष्पमित्र शुंग, कृष्णदेवराय, विष्णुवर्धन, सिम्हा विष्णु। तो चारों में से कौन जो तुलु वंश से संबंधित था? तो वो है option B Krishna Dev Raya. Next देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक पुर्तगाली लेखक था जो दक्षिण भारत के आर्थिक और सामाजिक जीवन के बारे में वर्णन किया था? Niccolo Manucci, Francois Bernier, Jean Baptiste Tavernier या डुआर्ट बारबोसा। तो कौन थे? तो हमारा सही जवाब है डुआर्ट बारबोसा। डुआर्ट बारबोसा ने एक पुर्तगाली लेखक थे जिन्होंने दक्षिण भारत के आर्थिक और सामाजिक जीवन के बारे में अपनी पुस्तक में जिक्र किया था। नेक्स्ट है, 1336 में निम्न में से किस साम्राज्य को हरिहर और बुक्का ने स्थापित किया था? किसने किया था? मराठा साम्राज्य ने, कुषाण साम्राज्य ने, विजयनगर साम्राज्य ने या चेर साम्राज्य ने? तो हरिहर और बुक्का ने किसकी स्थापना की थी? यहाँ पर तो ऑप्शन भी दे रखा है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी हरिहर और बुक्का ने। कब की थी? 1336 में स्थापना की थी। नेक्स्ट देखिए, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष हुई थी? देखो फिर से आ गया, बारह सौ उनतीस में, चौदह सौ बयालीस में, बारह में, तेरह सौ छत्तीस में या चौदह सौ छप्पन में। तो हमारा सही जवाब क्या जाएगा? तेरह सौ छत्तीस में स्थापना की थी। आगे देखते हैं, विजयनगर की प्राचीन राजधानी हम्पी कहाँ पर स्थित है? देखो जो पूछा था वही आ गया। तो बताइए, केरल में है, कर्नाटक में है, तेलंगाना में है या तमिलनाडु में है? तो क्या आ जाएगा, कहाँ पर हुई थी स्थापना? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी कर्नाटक में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, विजयनगर की राजधानी प्राचीन शहर हम्पी के खंडर किस भारतीय वर्तमान भारतीय राज्य में स्थित है? अभी बताया था जो हम्पी शहर है वो अब खंडर के रूप में हो गया है, तो वर्तमान में कौन से राज्य में है? तेलंगाना, कर्नाटक, हरियाणा, बिहार। तो अभी आया था, तो हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी कर्नाटक में। नेक्स्ट देखिए, करंट अफेयर्स से सभी एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, तो अपनी करंट अफेयर की तैयारी को मजबूत करने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करें। हमारी वेबसाइट है W W W dot Naukri aspirant dot com. यहाँ पर आपको डेली पीडीएफ मिल जाएगी, करंट अफेयर से रिलेटेड क्विज मिलेंगे, वहाँ के डेली के क्विज भी मिलेंगे, वीकली क्विज मिलेंगे, मंथली पीडीएफ भी मिलेगी, सिक्स मंथ पीडीएफ भी मिलेगी और ईयरली पीडीएफ भी मिलेगी, जो आप यहाँ से बिल्कुल फ्री में प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, पंद्रहवीं शताब्दी में खालिस्तान शहर के सबसे महत्वपूर्ण विवरणों में से एक का जिक्र अब्दुर रज्जाक समरकंदी से प्राप्त होता है। तो किसका जिक्र किया था उसने? विजयनगर का, हड़प्पा, अयोध्या या हम्पी का? तो हमारा सही जवाब है विजयनगर का किया था। जो अब्दुल रज्जाक समरकंदी है ये एक फारसी है, फारसी लेखक है। इन्होंने बताया था कि जो विजयनगर का जो उस समय का मार्केट था या बाजार था ना, उसने बोला था कि मैंने पूरे विश्व में ऐसा साम्राज्य नहीं देखा है जो इतना समृद्ध हो और इतने अच्छे तरीके से व्यवस्थित हो। इसने ये लिखा था अपनी कविता वो किताब में। नेक्स्ट, फारसी यात्री, देखो बताया फारसी यात्री अब्दुल रज्जाक भारत के किस शासक के शासनकाल में भारत आया था? देवराय प्रथम, कृष्ण देवराय प्रथम, देवराय द्वितीय या कृष्ण देव कृष्ण राय द्वितीय? बताइए। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन सी, देवराय द्वितीय के समकालीन आए थे। नेक्स्ट, कृष्ण देवराय की कृतियों में से अमुक्त माल्याद इस भाषा में लिखी गई है। तो बताइए किस भाषा में लिखी गई है? तेलुगु, तमिल, कन्नड़ या संस्कृत? तो हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा? तेलुगु भाषा में लिखी गई है। नेक्स्ट देखिए, प्रसिद्ध यात्री दुआर्ते बारबोसा कहाँ का निवासी था? स्पेन का, पुर्तगाल का, फ्रांस का या मिस्र का? तो कहाँ का निवासी था? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, पुर्तगाल का निवासी था। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विजयनगर कला का सबसे अच्छा उदाहरण है? अजंता, हम्पी, पुरी या सांचा? तो कौन सा सबसे अच्छा उदाहरण है? हमारा सही जवाब हो जाएगा हम्पी। आगे देखते हैं, तालीकोटा के युद्ध के समय विजयनगर साम्राज्य में कौन से राजवंश का राज था? संगम, अरिनदु, तुलु या सालू?
तो कौन से राजवंश का? विजयनगर में चार राजवंश हुए हैं। जो ये चारों है ना, ये उन्हीं के नाम है, संगम, अरिंदु, तुलु तथा सालू। तो जो तालीकोटा का युद्ध हुआ था उस समय कौन से साम्राज्य था, किस राजवंश का राज्य था? तो हमारा सही जवाब है तुलुव का। किसका था? तुलु राजवंश का था। नेक्स्ट देखिए, विजयनगर शहर को और किस नाम से जाना जाता है? हेलीबिदु, चंद्रगिरी, हम्पी, कोंदाविदु। तो हमारा सही जवाब है हम्पी के नाम से जाना जाता है। आगे देखते हैं, कौन से युद्ध में विजयनगर साम्राज्य का पतन हुआ? तक्कोलम युद्ध, तालीकोटा युद्ध, कानवाह युद्ध या पानीपत युद्ध? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी तालीकोटा। कालीकोटा का युद्ध था, उसके बाद विजयनगर साम्राज्य का पतन हुआ था। जो तालीकोटा युद्ध है उसको राक्षसी तगड़ी के नाम से भी जाना जाता है, राक्षसी तगड़ी का युद्ध। नेक्स्ट देखते हैं, हम्पी में स्थित स्मारकों का समूह एक महत्वपूर्ण खालिस्तान केंद्र था। तो किसका था? इस्लाम का, हिंदू का, सिख का, ईसाई का। जो हम्पी में जो स्मारक थे वो ज़्यादातर कौन से धर्म के थे? तो हमारा सही जवाब आ जाएगा हिंदू। हिंदू का केंद्र था, हिंदू धर्म का। आगे देखते हैं, हम्पी में स्थित स्मारकों का समूह खालिस्तान में है, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या राजस्थान। तो कहाँ पर है? तो कर्नाटक में है। हम्पी बताया था कर्नाटक में स्थित है। हम्पी कौन सी नदी के पास स्थित है? तो तुंगभद्रा नदी के पास। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शहर अपनी आधारशिला रखे जाने के तुरंत बाद बहमनी सल्तनत की राजधानी बन गया था? देवगिरी, दौलताबाद, एहसानाबाद या बरार? तो बताइए क्या आएगा? तो एहसानाबाद। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सी सल्तनत निजाम शाही राजवंश द्वारा शासित थी? गोलकुंडा, अहमदनगर, बीजापुर या बेरार? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी अहमदनगर। नेक्स्ट देखिए, बहमनी साम्राज्य का संस्थापक कौन था? हसन गंगू, फिरोज शाह, महमूद गवान या आसफ खान? हमारा सही जवाब है हसन गंगू। तो दोस्तों ये था आज का सेशन, कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना। पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, आप हमारी वेबसाइट से भी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही बेल आइकन को भी दबा देना और वीडियो को प्लीज़ लाइक करना, अगर अच्छी लगे तो शेयर भी करना और कमेंट करना न भूले। Thank you everyone, bye bye, take care.